नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश संधू एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल Legal Mentor पे। अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर दीजिए ऐसे ही एचपीयू की Latest Update के लिए। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे HPU MAT Entrance Exam 2022 के बारे में कि एंट्रेंस डेट क्या है और कब तक आप इस एंट्रेंस टेस्ट को भर सकते हैं, Total Seats कितनी हैं, सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे रहता है और साथ ही साथ जो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि एंट्रेंस का सिलेबस क्या रहता है और इसके साथ Merit List जो है वो कैसे बनती है। तो हम सब बातें इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा अगर आप इस एंट्रेंस टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं। साथ ही साथ अगर आपको इस एंट्रेंस टेस्ट के previous year entrance question paper चाहिए तो आप उनको Download कर सकते हैं हमारी Website Legal Mentor dot in से, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम समझते हैं डेट्स के बारे में। जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की HPU MAT के एंट्रेंस टेस्ट के लिए वो है 14 मई 2022, यानी कि आप 14 मई तक इस एंट्रेंस टेस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Website का लिंक भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। जो आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन की डेट है वो है 27 मई और जो आपका डिक्लेयर होगा रिज़ल्ट उसकी डेट है 11 जून 2022। जो आपका इंटरव्यू है और साथ ही साथ जो आपका ग्रुप डिस्कशन है उसकी भी डेट्स यहाँ पे दी गई हैं, मैं उनको यहाँ पे डिस्कस नहीं करूँगा। अब हम समझते हैं Total Seats के बारे में। टोटल यहाँ पे 120 सीट्स होती हैं, जिसके अंदर 60 सीट्स होती हैं सब्सिडाइज और साथ ही साथ 60 सीट्स होती हैं नॉन सब्सिडाइज। अब इन दोनों के अंदर फ़र्क को हम समझेंगे क्योंकि बड़े सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं कि इन दोनों में फ़र्क क्या होता है। जो आपकी सब्सिडाइज सीट्स होती हैं वहाँ पे फ़ीस कम होती है और जो आपकी नॉन सब्सिडाइज सीट्स होती है वहाँ पे फ़ीस ज़्यादा होती है। यानी कि मैं मान के चलूँ कि जो आपका एमबीए के अंदर फ़ीस होती है पर एनम सब्सिडाइज में वो होती है दस हज़ार और जो आपका नॉन सब्सिडाइज सीट्स हैं वहाँ पे फ़ीस होती है वन लाख पर एनम। तो ये डिफरेंस जो है वो यहाँ पे होता है। इसके बाद हम समझते हैं एंट्रेंस सिलेबस के बारे में। जो आपका एंट्रेंस होता है एमबीए का वो टोटल 200 मार्क्स का होता है। जो आपका ए पार्ट है English comprehension and language, second part numerical ability and data interpretation, third part general intelligence and critical reasoning and fourth part general knowledge and business awareness. तो ये हर पार्ट 50 मार्क्स का होता है। चलिए, तो अभी हमने एंट्रेंस सिलेबस को समझ लिया। अब हम समझ लेते हैं कि आपकी Merit List कैसे बनती है। Merit List के अंदर चार पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं। पहला, application rating, 10% of the percentage of marks obtained in each of the following examination. मतलब कि आपके मैट्रिक, 10+2 और ग्रेजुएशन, वहाँ पे जो आपने परसेंटेज स्कोर की होती है उसका 10%, वहाँ से आपको मार्क्स मिलते हैं। इसके अंदर टोटल थर्टी मार्क्स होते हैं। दूसरा, जो आपने एंट्रेंस दिया होता है उसके अंदर आपने कितने मार्क्स स्कोर किए होते हैं, इसके अंदर फिफ्टी मार्क्स होते हैं। तीसरा, ग्रुप डिस्कशन टेन मार्क्स और फोर्थ यानी कि लास्ट पर्सनल इंटरव्यू टेन मार्क्स। तो ये टोटल यहाँ पे हंड्रेड मार्क्स का हो गया। इन्हीं चार पॉइंट्स को देख के आपकी मेरिट लिस्ट बनती है और आपकी एडमिशन एच पी यूनिवर्सिटी के अंदर होती है। तो आज हमने समझ लिया एच पी यू मैट के बारे में कि आप कब तक अप्लाई कर सकते हैं, एंट्रेंस टेस्ट की डेट क्या है, Total Seats कितनी है और सिलेबस क्या है। तो यही था इस वीडियो के अंदर। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन मुझसे पूछना है इस एंट्रेंस टेस्ट के बारे में तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं मेरी इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे, जिसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। अगर आप previous year entrance question paper को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप उनको कर सकते हैं हमारी website legal mentor dot in से, जिसका लिंक भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो यही था इस वीडियो के अंदर। अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो कर दीजिए। Thank you and thanks for watching.